इस लेक्चर में Devasahayam Pillai के बारे में डिस्कस करेंगे। ये रिसेंटली न्यूज में है, ये इमेज में देख सकते हो आप, ये है पिल्लई जी। न्यूज में क्यों है? क्योंकि देखो अभी पोप फ्रांसिस है जो, उन्होंने डिक्लेयर किया है कि इनको संत डिक्लेयर किया जाएगा। तो ये Devasahayam Pillai एटीन सेंचुरी के हिंदू कन्वर्टेड क्रिश्चियन कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं। हिंदू कन्वर्टेड क्रिश्चियन का मतलब है इनका जन्म तो हुआ था हिंदू कम्युनिटी में, लेकिन इन्होंने बाद में क्रिश्चियन धर्म को अपना लिया था, ईसाई धर्म में ये कन्वर्ट हो गए थे। और ये इंडिया के फर्स्ट इंडियन लेमैन होंगे। लेमैन का मतलब है साधारण आदमी। इंडिया के पहले लेमैन होंगे जिनको संत डिक्लेयर किया जाएगा। ये पोप फ्रांसिस इन्हें संत डिक्लेयर करेंगे। सेंट का मतलब इंग्लिश में सेंट बोलते हैं और हिंदी में संत बोलते हैं, तो इन्हें उपाधि दी जाएगी। पोप फ्रांसिस कौन है ये? देखो पोप फ्रांसिस क्या है, जैसे क्रिश्चियन धर्म है, क्रिश्चियन धर्म के लिए डिसीजन लेना पोप फ्रांसिस का काम है। जो वेटिकन सिटी है ना, वेटिकन, वेटिकन सिटी कहाँ है? देखो आपने इटली कंट्री का नाम सुना है, वर्ल्ड मैप में देखा भी होगा इटली कंट्री। एक मिनट में दिखा देता हूँ आपको, अगर नहीं देखा तो एक सेकंड आप होल्ड करें। ये देखो आपको दिखाई दे रहा है वर्ल्ड मैप, यहाँ पे यूरोप और यूरोप में ये कंट्री है इटली। ये एक इटली कंट्री में है, रोम इसकी कैपिटल है इटली की। रोम कैपिटल में ही वेटिकन सिटी है, वो अलग से एक राष्ट्र है, नेशन है, रिलीजियस नेशन है, एक अलग से कंट्री है, देश है इस रोम में। इटली की कैपिटल है राजधानी रोम, और रोम में है वेटिकन सिटी। तो वेटिकन सिटी को ये गवर्न कौन करते हैं? ये पोप फ्रांसिस करते हैं। ये पूरी क्रिश्चियन कम्युनिटी के जो ईसाई धर्म है पूरे वर्ल्ड में, उसके लिए कोई ऑर्डर आदेश देना या कोई नियम लागू करना ये पोप फ्रांसिस करते हैं। तो ये पोप फ्रांसिस नहीं, एक पोस्ट है भाई साहब, कोई भी आदमी हो सकता है, इस पर रिलीजियस लीडर बनते रहते हैं इसके। तो पोप फ्रांसिस ने डिक्लेयर किया है कि Devasahayam Pillai जी को कैननाइज किया जाएगा। कैननाइज का मतलब संत की उपाधि दी जाएगी। इनके साथ साथ छह और लोग भी हैं जिनको ये ब्लेसिंग दी जाएगी, यानी कि एक प्रोग्राम होगा जिसका एक प्रोग्राम इवेंट मतलब कैननाइजेशन मास, ये एक प्रोग्राम है, इवेंट है। जैसे मान लो आपके स्कूल या कॉलेज में उत्सव होता है, फेस्टिवल होता है, कोई त्यौहार मनाते हैं, तो ऐसे ही एक उत्सव होगा। एक वेटिकन में ये चर्च है, सेंट पीटर्स बासिलिका, ये जगह है, यहाँ पे होगा और 15 मई 2022 को इनको संत की उपाधि दी जाएगी, इसलिए ये न्यूज में है। ये वेटिकन सिटी सीट है रोमन कैथोलिक चर्च की। रोमन कैथोलिक चर्च है जो, चर्च में ही भाई साहब बहुत सारी कम्युनिटी बटी हुई है, तो उसमें जो रोमन कैथोलिक चर्च है उसकी सीट है वेटिकन सिटी में, यानी कि वहां पे रिलीजियस लीडर इनके रहते हैं। इनका जो जन्म हुआ था, जो पिल्लई जी हैं, पिल्लई जी का जन्म हुआ था 23 अप्रैल 1712 को, और तमिलनाडु की कन्याकुमारी जो डिस्ट्रिक्ट है वहां पे एक विलेज है नटालम, वहां पे इनका जन्म होता है। इन्हें देखो क्रिश्चियन धर्म अपनाने से पहले नीलकंडा पिल्लई के नाम से जाना जाता था। ये टेम्पल प्रिस्ट एक पुजारी थे मंदिर में, उनके बेटे थे, यानी कि अपर कास्ट फैमिली से बिलोंग करते हैं ये।
ये देखो, जो त्रावनकोर, केरल का नाम पहले त्रावनकोर था। केरल जो स्टेट है हमारे इंडिया का, उसका नाम त्रावनकोर था। उसके आसपास का एरिया भी त्रावनकोर के एरिया में आता था। तो त्रावनकोर के महाराजा थे उस टाइम पे महा, ये मारथंडा वर्मा मारथंडा वर्मा के कोर्ट में इन्होंने अपनी सर्विस दी। और यहाँ पे देखो, इसके दौरान जब ये मारतंडा वर्मा के कोर्ट में सर्विस प्रोवाइड करते थे तो इनकी मुलाकात हुई एक डच के नवल कमांडर थे, नेवी के कमांडर थे, डच एक कंट्री है भाई साहब, तो कमांडर थे, उनसे मिले। उन्होंने इन्हें कैथोलिक फेथ के बारे में समझाया और जानकारी दी। सारी टीचिंग उन्होंने प्रोवाइड की थी कैथोलिक फेथ के बारे में, मतलब क्रिश्चियन धर्म के बारे में, आस्था के बारे में उन्होंने बताया। फिर ये कैथोलिक में कन्वर्ट हो गए, इन्होंने कैथोलिक अडॉप्ट कर लिया, ईसाई धर्म अडॉप्ट कर लिया 1745 में। और इन्होंने अपना नाम भी चेंज किया, क्रिश्चियन नेम ले लिया, लेजारस नाम रख लिया इन्होंने। बाद में देखो इनका नाम चेंज हो गया, देव साहम के नाम से जाने गए ये, देव साहम से। देव साहम के नाम का मतलब है गॉड्स हेल्प, भगवान की सहायता। इन्होंने देखो जब ये क्रिश्चियन में कन्वर्ट हुए, उसके बाद इन्होंने बहुत सारे एक तरह से घृणा घृणा देखने को मिली, हेट रैथ देखने को मिली त्रावनकोर स्टेट में। महाराजा भी और भी बहुत सारे लोग इन्होंने से घृणा करने लगे, क्योंकि इन्होंने कन्वर्जन किया था ना, हिंदू धर्म से क्रिश्चियनी में क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट हो गए थे। 14 जनवरी 1752 को जब इन्होंने क्रिश्चियन धर्म सात साल पहले ही कन्वर्ट किया था 1745 को, और सात साल बाद ये देखो देवासहम को मार दिया गया यहाँ पे। ये अरावल वही मौजी फॉरेस्ट एक जंगल है यहाँ पे, वहीं पे इनकी हत्या कर दी गई, मरवा दिया गया, ये मार दिए गए क्योंकि इन्होंने धर्म चेंज कर लिया था, इस वजह से इनको मार दिया गया, यही कारण था इनके मारने का। तो बाद में देखो जो कैथोलिक कम्युनिटी थी साउथ इंडिया में, साउथ इंडिया में हमारे केरल तमिलनाडु में जो कैथोलिक कम्युनिटी रहती है, ईसाई धर्म में ही आते हैं भाई साहब, ये ईसाई कम्युनिटी के या क्रिश्चियन कम्युनिटी के जो कैथोलिक कम्युनिटी है, समुदाय है, वो इन्हें मार्टिर कहने लगे। मार्टिर का मतलब है शहीद, इन्हें शहीद कहा जाने लगा, मार्टिर हो गए ये। और जो तमिलनाडु में डायोसिस ऑफ कोट्टार है, वहां पे एक ये चर्च है भाई साहब, ये सेंट फ्रांसिस जावियर कैथेड्रल, वहां पे इनकी बॉडी रखी गई। एक तरह से ये प्लेस है जहां पे बॉडी दफनाते हैं क्रिश्चियन की, एक तरह से वो है। तो यहाँ पे इनकी बॉडी दफनाई गई। और इनकी जो टीचिंग थी ना, जो ये उपदेश देते थे, प्रीचिंग करते थे, प्रीचिंग, प्रीचिंग का मतलब है उपदेश देना, ये उपदेश देते थे इक्वलिटी का, समानता का, चाहे कोई भी कास्ट का लोग हो, ये कास्ट डिफरेंसेस को नहीं मानते थे, डिस्क्रिमिनेशन को नहीं मानते थे, भेदभाव को, तो सारी कम्युनिटी के बीच में इक्वलिटी हो, इसको ये प्रोपागेट करते थे। इसी के कारण इन्हें मार्टिरडम का एक तरह से उपाधि मिली। इसी के कारण जो कैथोलिक कम्युनिटी थी इन्हें मार्टिर बोलती है, शहीद बोलती है।
देखो जो इनको संत, जो सेंटहुड की उपाधि, संत की उपाधि देने की बात की गई थी, जो पोप फ्रांसिस ने पिछले साल फरवरी 2020 में अप्रूवल दिया था, और अब ये 15 जनवरी 2022 को इनको उपाधि दे दी जाएगी। तो जो रिलीजन में कैटेगराइजेशन होता है, ये कैसे होता है, इसको पढ़ लेते हैं एक बार। वर्ल्ड का प्राइमरी रिलीजियस जो कैटेगराइजेशन है, दो कैटेगरी में किया जाता है। एक कैटेगरी है अब्राहमिक अब्राहमिक रिलीजन, अब्राहमिक धर्म है एक, और एक दूसरा है इंडियन रिलीजन यानी कि भारतीय धर्म। जो अब्राहमिक रिलीजन है उसमें क्रिश्चियनिटी, जुदाइज्म, इस्लाम, तीन धर्म आते हैं। और जो इंडियन रिलीजन है उसमें देखो हिंदुइज्म, बुद्धिज्म, सिखिज्म और इंडिया के और रिलीजन है जो, जैसे जैनिज्म हो गया या फिर आपका और जो इंडिया के रिलीजन है वो सारे जो आते हैं वो इंडियन रिलीजन में आते हैं। यानी कि दो कैटेगरी में बांटते हैं पूरे वर्ल्ड में रिलीजन को, अब्राहमिक और इंडियन रिलीजन। जो क्रिश्चियनिटी है, क्रिश्चियनिटी देखो ईसाई धर्म, वो पूरे वर्ल्ड का सबसे लार्जेस्ट रिलीजन है, सबसे बड़ा धर्म है भाई साहब क्रिश्चियन। इसमें लगभग दो बिलियन से ज़्यादा फॉलोअर हैं इसके। और क्रिश्चियनिटी बेस्ड है जो जीसस क्रिस्ट हुए थे भाई साहब एक आदमी जिन्होंने क्रिश्चियन धर्म की स्थापना की 2000 साल पहले, लगभग फ़र्स्ट एडी में। अभी कौन सी चल रही है? 2021 चल रही है। लगभग फ़र्स्ट एडी जब स्टार्ट हुई है उसी से देखो ये क्रिश्चियन धर्म का जो ये कैलेंडर है उसी से बेस्ड है। और जो ये इंग्लिश कैलेंडर जो फॉलो करते हैं वर्ल्ड वाइड वो इसी पे बेस्ड है जब से जीसस क्रिस्ट का जन्म हुआ था। तो उस टाइम से जो जीसस क्रिस्ट की टीचिंग थी और लाइफ थी, इनके लाइफ के जो मतलब ये टीच क्या करते थे, उपदेश दिया करते थे, प्रीच क्या करते थे, उसी पे बेस्ड है ये क्रिश्चियन क्रिश्चियनिटी यानी कि क्रिश्चियन धर्म। जो लार्जेस्ट ग्रुप है इस क्रिश्चियन धर्म में, ये कई कम्युनिटी में बटा हुआ है। जैसे देखो बुद्धिज्म है, वो क्या है, महायान और हिनायान में बटा हुआ है। जैसे मुस्लिम है, सुन्नी और सिया में बटा हुआ है। ऐसे ही ये बटा हुआ है कई सारे धर्म में, मतलब कई सारे छोटे धर्म में, सब सब कम्युनिटी बोल सकते हो। लार्जेस्ट ग्रुप है इनमें ये तीन चार, जैसे Roman Catholic church, Eastern Orthodox churches, Protestant churches, ये हैं सारे। और इनकी जो सेक्रेड बुक है, यानी कि जैसे जो धार्मिक पुस्तक है, जैसे मुस्लिम धर्म की कुरान है, हिंदू धर्म की गीता है, रामायण महाभारत है, और ऐसे ही क्रिश्चियन धर्म की है बाइबल। इनकी जो धार्मिक पुस्तक है, सेक्रेड टेक्स्ट बोल सकते हो या सेक्रेड बुक, धार्मिक पुस्तक, जो इतना ज़्यादा स्प्रेड हुआ है, इतना ज़्यादा फैला है क्रिश्चियन धर्म, किसकी वजह से फैला है? ये फैला है क्रिश्चियन मिशनरीज, जो धार्मिक गुरु होते हैं उनकी वजह से। और दूसरा कारण है कॉलोनाइजर्स, क्योंकि देखो ब्रिटिश, जो ब्रिटिश है, ब्रिटेन ने गुलाम बनाया था बहुत सारे देश को, और ब्रिटेन में देखो क्रिश्चियन धर्म है मेनली, तो यहाँ पे ये क्रिश्चियन धर्म फैलाए इन्होंने भी, क्योंकि जहाँ जहाँ कॉलोनी बनाया, जहाँ जहाँ पे देशों को गुलाम बनाया ब्रिटेन ने, वहाँ पे इन्होंने क्रिश्चियन धर्म भी फैलाया, इनके जो मिशनरीज थे, धार्मिक गुरु थे। तो यही था बस इस लेक्चर में।